जुड़ चुके हैं VALLEY EXPRESS NEWS के साथ पीडीपी के एक्स वाइस प्रेसिडेंट रजत गुप्ता जो यूथ के थे। हम इनसे बात करेंगे। सर, क्या लगता है जिस तरह से ये बजट बजट की बात की जा रही थी, ऐसा लग रहा था पूरे देश में जो बजट है खुशी लेके आएगा, क्या जम्मू कश्मीर के लिए इस बजट में कुछ मिला, आपको लगा कुछ ऐसा?
कुछ भी नहीं है सर इस बजट में। पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका, और दूसरी बात है कि इस बजट से हमें कुछ भी नहीं मिला। हमें कोई एम्प्लॉयमेंट नहीं मिली, हमें कुछ नहीं मिला। मिडिल क्लास तो वैसे ही रोड पे था और बिल्कुल रोड पे आ चुका हुआ है। हमें डायमंड से क्या लेन देन है, हमें लेदर से क्या लेन देन, हमें इन सबसे कोई लेन देन नहीं था। हमें था कि हमारा पेट्रोल डीजल, हमारा आटा चावल, इनके रेट कम होने चाहिए। वो तो कुछ हुआ नहीं हमारा। तो उल्टा हमें जो एम्प्लॉयमेंट बोली गई है कि साठ लाख एम्प्लॉयमेंट, इन्होंने पहले पिछली बारी दो करोड़ बोला था, अब साठ लाख पे आ गए। ये डिक्रीज होते होते ये ना हो कि बिल्कुल ज़ीरो लेवल पे आ जाए। तो इससे तो हमें कोई एम्प्लॉयमेंट है नहीं जम्मू कश्मीर के अंदर।
रजत जी, युवा वर्ग जो है लगातार जम्मू कश्मीर का जो युवा वर्ग है वो सड़कों पर दिख रहा है। बताया ये गया था कि 370 अब्रोगेशन के बाद खुशहाली बरहाली, दूध की नदियाँ, मैडम भी ऐसा बोलती हैं, क्योंकि ये केंद्र का कहना है कि यहाँ दूध की नदियाँ बही है। कितनी दूध की नदी है और कितना जो युवा वर्ग इस वक्त सड़कों पर है, क्या लगता है आपको दूध की नदियाँ बही हैं?
ये पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के बाद हमारे यहाँ पे ट्रक भर के नौकरियाँ आ रही थी। वो ट्रक के ट्रक पता नहीं कहाँ गायब हो गए, कहीं अंडरग्राउंड हो गए, लखनपुर में कोई सुरंग निकली है कि कहीं और निकल गए हैं वो ट्रक। आज तक वो ट्रक तो मिले नहीं। ट्रेन की बोगियाँ भर के नौकरियाँ आनी थी यहाँ पर, वो वैसा कुछ हुआ नहीं सिस्टम। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दूध की नदियाँ कहाँ से बहेंगी? यहाँ पे यूथ आपका सड़कों पे है। B I, B S F वाले, सी I S F वालों को देख लो, एन आर एच एम वालों को देख लो, जो बेचारे अभी तक रोड पे बैठे हुए हैं। इतना बुरी हालत है इन लोगों की कि जिनका हम कुछ कह नहीं सकते। यहाँ पे अनएम्प्लॉयड इतनी है तो आप कहते हो यहाँ पे दूध की नदियाँ, यहाँ पर तो मेरे को लग रहा है हालत बुरी हो रही है।
सीतारमन जो कि वित्त मंत्री हमारे, आज उन्होंने ये भी बताया कि जिस तरह से देश भर में नौकरियों का जो बताया जा रहा था, नौकरी दी जा रही है, अब जहां इलेक्शन होगी क्या लगता है वहां पर नौकरियों की नोटिफिकेशन निकाली जाएगी? जिस तरह इस वक्त यु-, पांच राज्यों में इलेक्शन है, क्या लगता है इस बजट का जो फायदा है वो उस पांच राज्यों में दिया जाएगा?
तो बजट का फायदा, ये बजट निकाला ही उन्हीं के लिए है इस समय। यह बजट ही अंबानी अडानियों का है। डायमंड तो एक मिडिल क्लास बंदा तो खरीद नहीं ना सकता जाके।
हम्म,
लेदर की इतनी महंगी चीज़ें तो एक मिडिल क्लास बंदा इस समय रोटी के लिए मोहताज हो रहा है और लेदर या डायमंड खरीदेगा।
हम्म।
ये बजट है ही उन्हीं लोगों के लिए।
अब बात सड़कों की की जाए, जिस तरह से यहाँ पर जम्मू कश्मीर में टोल टैक्सेस लगाए जा रहे हैं, ये बताया जा रहा है कि सड़कें मिलेंगी, सड़कें पहले भी हुआ करती थी, लेकिन जो टैक्स लगातार बढ़ाए जा रहे हैं, अब जो आज टैक्स पा-, अ, जो बजट पास हुआ उसमें भी टैक्सों का जो बोझ है वो जम्मू कश्मीर की जनता पे डाला गया और प्रॉपर्टी टैक्स की भी यहाँ पर बात की गई है, हो सकता है प्रॉपर्टी टैक्स भी जम्मू कश्मीर पर लग जाए। क्या कहना चाहेंगे आप इस पर?
वैसे मैं मतलब इतना टैक्स का इतना बुरा हाल है इधर। आप ये देखिए, टैक्स शायद आप भी पे करते हैं, टैक्स हम भी पे करते हैं। यहाँ पे विक्रम चौक में एक फाउंटेन बनाया गया म्यूनसिपैलिटी के थ्रू। आज उस फाउंटेन का म्यूनसिपैलिटी डस्टबिन का यूज़ हुआ जा रहा है वहाँ पे। तो ये हमारे टैक्स लग रहा है ना वहाँ पे। तो टैक्स को क्या करना है इधर? इधर तो हालत बुरी, केंद्रीय विद्यालय देख लो, आज तक बंद है वो। उसका बिजली का बिल ही इतना है कि वो अभी तक इन्होंने पे ही नहीं किया, वो बंद ही हो गया हुआ है। तो इधर टैक्स करेगा क्या? अच्छा, उसके बाद आप देखा जाए तो इधर की रोडें, रोडों को हम यूथ ने रोड क्या करनी है? यूथ को तो आप पहले एम्प्लॉयड एम्प्लॉयमेंट दो ना, रोड क्या करेगा यूथ? टोल प्लाजा लगा के आप दे क्या रहे हो? सड़कें कौन सी आपकी नेशनल हाईवे बड़े अच्छे बन गए हुए हैं। आप ये नहर वाला देख लो रोड, आज कितने साल हो गए इधर काम लगे हुए, अभी तक इनका काम कंप्लीट नहीं हो रहा। पर इन्होंने टोल प्लाजा वहाँ पे भी लगा दिए हुए हैं, अखनूर तक लगा दिए हुए हैं, तो उस चीज़ का क्या फ़ायदा हो रहा है यहाँ पे?
रजत जी, आपने बात की थी कला केंद्र की बात की थी, केंद्रीय विद्यालय नहीं था, कला केंद्र की बात की।
और कला केंद्र,
कला केंद्र में जो इस वक्त लाइट कट चुकी है और जो वहाँ पे काम कर रहे हैं उनको भी जो वेतन है वो नहीं मिल रहा, आप उसकी बात कर रहे थे नहीं?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैं उन्हीं की बात कर रहा था। उधर आज तक उनकी लाइट डिस्कनेक्ट हुई हुई है, तो वहाँ पर जो एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उनको अपनी सैलरीज का ही नहीं पता है कि हमारी सैलरी भी आनी है या नहीं आनी है।
जी।
तो
क्या वो स्टेट अच्छी थी, ये यूटी अच्छी है?
अब वो तो आप सबसे बेहतर तो आप ही जानते हो, पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस के बाद हमें एक कुएं में ही ढकेला गया है। स्टेट तो हमारे से छीनी गई है, यूटी देके हमें बेनिफिट क्या मिले यूटी के? कुछ भी नहीं मिले।
रजत जी, क्या लग रहा है कि अब जिस हिसाब से जब से 2014 के बाद यहाँ पर जो केंद्र का राज यहाँ पे चल रहा है, बीजेपी जो राज कर रही है इनडायरेक्टली, क्या जम्मू कश्मीर में इस वक्त इलेक्शन होनी चाहिए? क्योंकि यहाँ पर अगर चुनिंदे जो नुमाइंदे हमारे आएंगे, जिस हिसाब से यहाँ पर बेरोज़गारी दर बढ़ रहा है, क्या कुछ हल कर पाएंगे वो?
बिल्कुल, मैं तो च-, मैं तो कहता हूँ यहाँ पे इलेक्शन तो बहुत ज़रूरी है। ब्यूरोक्रेसी इतनी हैवी हो चुकी है आज की डेट में हम लोगों पे। आज आप देख लो, कोई भी काम करवाने जाना होता है, ब्यूरोक्रेसी के बाद आप आराम से मिल नहीं सकते उनसे, आप बात नहीं कर सकते हो, ठीक है। कम से कम हमारा चुना हुआ एमएलए होगा, हम उसके घर जा सकते हैं, उसका दरवाज़ा नॉक कर सकते हैं, रात के दो बजे उसके बाद जाके हम काम करवा सकते हैं। ये इलेक्टेड गवर्नमेंट तो हमें चाहिए चाहिए ना इधर। ब्यूरोक्रेसी के दम पर तो हम काम कर नहीं सकते हैं, ना ही वो कोई यूटी चल पाएगी, ना ही वो स्टेट चल पाएगी कभी भी।
देखिए, बहरहाल जम्मू कश्मीर के लोगों का भी यही कहना था और रजत जी का भी यही कहना है कि यहाँ पर इस वक्त ब्यूरोक्रेसी हावी है और दिख दिख भी रही है, क्योंकि यहाँ पर जो है जम्मू कश्मीर के लोग इस बजट से कुछ ना कुछ चाहते थे, इस बजट के साथ हमें भी कुछ मिलेगा। पूरे भारत ने ये कोशिश की थी कि हमें कुछ मिलेगा, क्योंकि हमने लोगों से बात की, और लेकिन इस बजट में सिर्फ हीरे के व्यापारी, लेदर के व्यापारी, जो बड़े-बड़े जो व्यापार के लोग इनको फंडिंग देते हैं, उनके लिए सब कुछ दिया गया है, आम पब्लिक के लिए कुछ भी नहीं। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। बाकी आगे की अपडेट जुड़े हमारे साथ। नमस्कार।